Hello everyone, welcome to my channel Goldie Hunjan Makeup Studio जैसे कि आप जानते हो, मैं आपके लिए बड़े अमेजिंग से टॉपिक्स के ओपर वीडियो ले के आता हूँ आज भी मैंने वैसा ही किया है, मैंने एक प्राइड को रेडी किया है, जिनका मैंने मेकप अगेर मैंने मल रखा है अगर आप चाहते हो, तो सेम टेकनीक के साथ आप बोल्ड लुक भी क्रियेट कर सकते हो, और जैसे आज मैंने मिनिमल से लुक क्रियेट किया आप वैसे भी क्रियेट कर सकते हो तो चलो, अब मेकप स्टार्ट करते हैं, इसमें मैं आपको सारी चीजे स्टेप बाए स्टेप बताता जाओंगा जैसे मैंने आपको बताया था, आज हम जो ब्राइडल मेकप करने हैं, इसमें मैं ब्रॉषे यूज कर रहा हूँ आप देखो कितने ज्यादा ब्रॉषे हैं और बहुत ही अच्छी क्वालिटी है ब्रॉषे की, स्टेप बे स्टेप में ब्रॉषे यूज करूंगा और साथ के साथ आपको बताता जाओंगा मैंने कौन सा ब्रॉष किस अप्लिकेशन के लिए यूज किया है अभी हम इनका करेंगे सीटेम के साथ मेकप स्टार्ट स्टारी अब सबसे पहले देखो मैने अब टोनर कर दिया है अब सबसे पहले अप्लिकेशन करेंगा वो माश्राइजर के अप्लिकेशन करेंगे उसके लिए में ब्रेश यूज कर रहा हूँ तो इस ब्रेश के साथ हम एप्लिकेशन करेंगे माश्राइजर की ब्रेश की शेप काफी अच्छी है और आप देखो की फेस के ऊपर कवरेज कितने अच्छे से दे रहा है काफी स्मूध भी है क्योंकि मैंने एक बर ही पहले बताया था आपको कि आपके अगर टूल अच्छी हैंगे तो आपके मेकप का आउटपुट उतना ही अच्छा आएगा और जब ब्रशेज एंड ब्यूटी ब्लेंडर आपका अच्छा हो तो आपके क्लाइंट को भी कमफर्टेबल लगता है मतलब वह ताला हार्श नहीं होते हैं तो अब हमने मौश्यराइजर एप्लिकेशन एक बर ही कर दी एप्लिकेशन करने के बाद अब इसको मैं सेट करने के लिए बुफिंग ब्रश यूज कर रहा हूँ इसके साथ में मौश्यराइजर को स्किन के अंदर पैनेटरेट कर दिया तो यहां पर हमने पैने पैनेटरेट कर दिया तो आज मैं आपको मेकप में यह बताने वाला हूँ कि जो मेरे यहां पर ब्राइड है इनकी स्किन ड्राइज है तो इनका आई टाइप है उसको अच्छे से यूटिलाइज करके नूट्रल सा एंद अमेजिं सा मेकप हम इनको कैसे देंगे और नेक्स अभी जो मैं यूज कर रहूं दैट इस शोपैरल का प्राइमर शोपैरल का प्राइमर यूज कर रहें इस फोर आल-skinned टाइप यह राइज के लिए काफी अच्छा है यह वाला प्राइमर शोपैरल का तो अगें मैं सेम ब्रश के साथ एप्लाई कर और बहुत ही अमेजिंग एंड स्मूथ ब्रश के लिए तो अच्छे से स्केन के अंदर हम ने किया पैनेट्रेट सो नाव दा आई पार अब हम आई के साथ स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हम आई के ओपर लगाएंगे मैटिफाइंग प्राइमर आइस को मैटिफाइंग कर आई के ओपर अप्लिकेशन करने के लिए दाट इस ब्रश अपैरल का ही है आप देखो ऐसे एंगल शेव में है और इसके साथ आप अच्छे से प्रड़क्ट पिक कर सकते हो और आपको अप्लिकेशन भी इजी रहेगी डापिंग डापिंग मोशन में मैंने ब्रश के साथ आई के ओपर प्राइमर अप्लाई किया अब देखो कि size size matter करता है size इसका इतना apt है कि client के eyes के ओपर अच्छे से सेट और रहा फिक्स हो रहा है ना ज्यादा बड़ा है size वाई ना ही ज्यादा छोटा है एक अच्छा and decent सा size है and now the part is concealer हम eye base करेंगे eye base के लिए भी यहां पर मैं शपरल का ही concealer यूज़ कर रहा हूं this is full coverage concealer for all skin type तो मैंने यहां पर concealer अप्लाई किया dot dot form में and then हम same brush के साथ जिसके साथ पहले मैंने primer अप्लाई किया था उसी brush के साथ यहां पर मैं concealer को ऐजा eye base set कर रहा हूं so guys आज मैं इनको करने वाला हूं half cut and crease काफी demand आ रही थी मुझे कि आप सार कोई half cut and crease makeup करके बताओ but साथ के साथ यह भी थी कि cut and crease हो but वो ज्यादा vibrant loud भी ना हो तो neutral हम कैसे करते हैं वो मैं आज आपको बताने वाला हूं क्योंकि already जो मेरे bride and की dress जो है वो red color में तो उस color के साथ अगर DA में आपने makeup करना है या फिर client की choice के accordingly makeup करना है तो हमें makeup neutral भी रखना है and at the same time cut and crease भी करना है so सबसे पहले transition color के लिए मैं brush उठाऊंगा क्योंकि सबसे पहले हम क्या करेंगे transition transition के लिए मैं brush use कर रहा हूं आप देखो कितना अच्छा texture है brush का hair brush है and the brush is A165 इसके साथ हम transition apply करेंगे transition के लिए मैं हलका सा pink color pick कर रहा हूं from brush brush की यह वाली हम palette use कर रहे हैं इसमें से मैं यह color pick कर रहा हूं transition के लिए और outer part से हम आई के start करेंगे ऐसे circular motion में so आप देखो कि कितने अच्छा effect है brush के साथ मतलब मुझे तो काफी अच्छा लग रहा है यह brush use करते है क्योंकि मुझे output अच्छे से मिल रहा है और blending तो ऐसी amazing है तो मैंने यहां पर अच्छे से transition color को जो है वो फेल किया और softness देनी है हमने ठीक है अब मुझे अगर neutral eyes भी करने है तो मुझे जो outer corner है उसको हलका हलका सा contour करना पड़ेगा क्योंकि अगर हम वहां पर हलकी सी contouring नहीं देंगे तो हमारी जो eyes की है मतलब definition ज्यादा नहीं आएगी ज्यादा light तो मैं शॉपैरल की again wedding bell यूज कर रहा हूं काफी ज्यादा यूज कर रहा हूं मैं क्योंकि इसका नाम भी wedding bell है और इसमें जो आपको shades है वो सारे brights के shades ही मिलते हैं तो color range भी काफी अच्छे इसमें देन मैंने यहां से यह वाला brown color इसका पिक किया outer corner को contour करने के लिए and the brush is शॉपैरल का A27 आप देखो इसके साथ मैंने क्या करना यहां पर just dapping motion में मैंने यहां पर color fill कर दिया see dab dab करते हुए मैंने outer corner पर color fill कर दिया हम यहां पर black या कोई ऐसा और color यूज़ कर सकते हैं बट वह आपकी client की और आपका जो makeup का look है उसके ओपर depend करते हैं now the party हमें यहां पर एक crease जो है वह create करनी है तो crease create करनी के लिए मैं brush ढून रहा हूं कि मैं कौन सा brush यूज़ करूं तो मुझे इसमें से brush मिल गया so crease create करनी के लिए मैं यह वाला brush यूज़ करूंगा synthetic brush है and flat है और number है इसका A238 तो इसके साथ हम crease create करेंगे and crease create करनी के लिए जो मैं concealer use कर रहा हूं that is again from shoparel shoparel का concealer है medium tan तो मैंने ऐसे हलका सा concealer अपने हाथ के लिए and then अब हम क्या करेंगे इसके साथ half crease create करेंगे तो half crease कैसे create करते हैं वह आप detail में बता रहा हूं मैं तो अच्छे से ध्यान से देखना तो मैंने यहां पर देखो color उठाना है मैंने बहुत जादा color ने उठाना कर जादा color उठाऊंगा वहां पर manage नहीं कर पाऊंगा आप eyes open करना तो अभी देखो जैसे मेरा client eyes open कर रहा है तो मुझे यहां पर पता है कि इस area से मुझे उपर नहीं जाना जहां तक इनके eyes open हो रही है close कर लो so हमने क्या करना है inner corner से ऐसे dapping motion में धीरे-धीरे color sorry concealer lift करना है तो इसमें मैं आपको साथ के साथ एक और टेकनिक भी बता देता हूँ easy करने के लिए मैंने यहां पर क्या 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 से एक random concealer का color फिल कर दिया अगर आप लोगों को थोड़ा सा uneasy लगता है आप उपर देखना अब यह उपर देखेंगे अगर वहां पर यह दिखो वहां पर क्या होँ यहां पर एक mark मिल गया ना मुझे तो मैंने इसी mark को आगे अपनी guideline लेना ऐसा guideline तो आप ऐसे भी कर सकते हैं यहां पर concealer लगा जहां तक इनकी eyes open हो रही है वहां तक यह automatically print देदेगा और आपको easy हो जाएगा क्योंकि आपको guideline मिल जाएगी तो मैंने यहां पर guideline को follow किया and crease create कर दी so this is called half cut and crease make-up so आप लोग मेरे videos अच्छे से देखते हो क्योंकि मुझे वहां पर काफी queries आती हैं आपके comments आते रहते हैं आप detail में products या फिर कोई और knowledge आपको चाहिए वो पूछते रहते हो तो जैसे कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि आपको हमारी तरफ से within 24 hour और two days के अंदर-णद reply आ जाएगा तो hopefully सब लोग satisfied भी हैं इस चीज़ से कि reply आ रहा है आपको एंड आप लोग अगर हमारी videos regularly देखते हो और फिलहाल अभी हमारा page आपने follow नहीं किया तो वो चीज़ सबसे पहले कर लो क्योंकि काफी हमारा content ऐसा होता है जो बड़ा अच्छा है और आप लोग miss कर देते हो बिकॉज आपने सिर्फ random देखा और उसके बाद भूल गए so next मैंने क्या किया brush को मैंने एक बार अच्छे से ऐसे clean कर लिया tissue के साथ clean इसलीक है क्योंकि मुझे यहां पे इस color को dapping motion में smooth करना है मुझे यहां पे hard line नहीं चाहिए like this देखो यह smoothness आगी यहां पे and then अब हमने क्या करना है यहां पे eye shadow fill करेंगे अब इनके लिए देखो मैं neutral प्लस थोड़ा सा deep color पिक कर रहा हूं यह वाला color मैं पिक करूंगा यह जो palette है zoiva की palette है इसमें काफी अच्छे and intense आपको shade मिलते हैं जिसमें आपको shimmer and साथ के साथ आपको matte shades भी मिल रहे हैं तो इसमें से हम यह color pick करेंगे with the brush so brush इसके लिए मुझे yes इसके लिए मुझे flat brush चाहिए तो यह है हमारा flat brush apparel का A107 इसके साथ मैं यहां से color pick करूंगा and हम इसको dapping motion में वहां पे apply कर देंगे like this crease के उपर क्योंकि इसके साथ मैं neutral सा effect आएगा ज्यादा vibrant look भी नहीं आएगी and decent and neutral but at the same time cut and crease so यह जो मैं tutorial कर रहा हूं यह on demand है तो अगर आप लोगों की कोई और भी demand है तो आप वो मुझे बता सकते हो अभी हमें क्या करना है इस आई एरे को थोड़ा सा highlight करना है क्योंकि यहां पर हमें define भी करना हलका से तो हम define करेंगे अगर हम light makeup भी कर रहे हैं तो उसको define करने के लिए मैं यहां से zoiva की palette के अंदर से यह वाला color pick कर रहा हूं और जो मैं color pick कर रहा हूं और जो मैं color pick कर रहा हूं वो मैं कर रहा हूं ब्रश के साथ शपैरल का है यह वन डबल सिक्स brush है काफी fine है पतला सा brush है आप देखना कि कितना easily यहां पर definition देने में हमारी help करेगा क्योंकि अगर cut and crease कर रहे हैं तो सामने से हमें थोड़ा सा define करना ही पड़ेगा आई को otherwise आई आपकी flat लगेगी जादा अब हमें करना है highlighter application सो highlighter के लिए मैं यहां से ले रहा हूं second brush वैसे तो दिखो आप अपने accordingly brushes पिक कर सकते हूं आपको अगर brushes की अच्छे से knowledge है तो आप कोई भी brush पिक कर सकते हूं और आपको अगर brushes के textures में brushes कैसी होते है उनका type कैसा हो तो उसमें अगर confusion है तो मेरे page के ओपर मैंने video डाली हुए brushes की proper उसमें मैंने detail में knowledge दी हुए है अब वहां से देख सकते हूं कि brushes के type कितने होते हैं और हम कौन सा brush किस application के लिए यूज करते हैं तो यहां पे जो मैंने highlighter उसके है इस फ्रॉम कीको का highlighter उसके ब्राव बवन को highlight करने के लिए एंद अगें दब्लायनर कर सकते हैं साथ में इसके शीमर लाइनर करोंगा तो वह आपको बताऊंगा कि में अगर हम न्यूट्रल भी शेड्स रखते हैं तो इसके साथ भी हम मेकप को अच्छा एंड क्रिएटिव दिखा सकते हैं तो लाइनर के लिए ब्रेश में यूज कर रहा हूँ ए 1 3 7 सो थम के उपर मैं एक्स्टा जो प्रड़क्ट है उसको रखूंगा एंड देन आई को लिफ्ट करूंगा आई को लिफ्ट करने के बाद मिडल से हमें अप्लिकेशन स्टार्ट करनी है ऐसे धीरे धीरे आगे की तरफ लाइक दिस और ज्यादा वेंग लाइनर भी नी रखूंगा बिल्कुल नॉर्मल साही रखेंगें आप आई जूपन करने अब सेकिंड इसके उपर मैं ग्लिटर लाइन एड करूंगा सौरी शिमर लाइन एड करूंगा लाइनर के उपर वह मैं कर रहा हूं थोड़ इसी पिंकी स्टोन में ज्यादा पिंक शेड नी है क्योंकि हम जैसे मेक अप कर रहे हैं तो आप कोई भी कलर एड कर सकते हो तो मैं यहां पर यूज कर रहा हूं अब जैसे कुछ क्लाइंट से उनकी ड्रेस का अगर कॉंबिनेशन हमें उठाना होता है तो वह हम वैसिक पिक कर सकते हैं सो अगेन इस लाइन को ड्रॉ करने के लिए मैं लाइनर ब्रेश ही यूज कर रहा हूं सेम ब्रेश कर दो कर दो दो सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो देखो मैंने यहां पर अच्छे से प्रोडेक्ट लगाया आपका प्रोडेक्ट एंड आपका टूल दोनों ही अच्छे होने बहुत ज़रूरी है और मुझे काफी यह जो लाइन है यह मिल गई आप आइस उपन करना है सो देखो कितना अच्छा लग रहा है बस उप्लोज कर लो जब तक उनकी आइस का लाइन ड्राइन होता है तो हम इनकी आइस क्लोज रखेंगे अन आउ दा ब्राव पार्ट ब्राव के लिए भी मैं शपैरल का ही कलर यूज कर रहा हूं ब्राव फिलर इसके लिए ब्रेश जो हम यूज करेंगे नहीं यह वाला नहीं ब्राव के लिए ठीक है तो यह एंगल ब्रेश हमें मिल गया तो इसमें मैं यह वाला ब्रेश जो है यह ब्राव के लिए यूज कर रहा हूं बट आप इसको कंसीलर के लिए भी यूज करें क्योंकि जो यह जो ब्रेश है बिशिकली ब्राव के लिए थोड़ा सा बड़ा है बट किट के अंदर डिफरेंट टाइप के ब्रॉष है तो मुझे यह ब्रॉष से लगा एंगल ब्रॉष है यह भी कर सकते हूं इवन दर सेकंड ऑप्शन इस तो आप ब्रॉष के लिए यह भी यूज कर सकते हूं बट मैं इस brush के साथ brush create करूँगा छोटा भी है and handy भी है बट इसका multi-use भी कर सकते एवन under eye line के लिए या उपर liner के लिए हम इसे use कर सकते है and ये वाला brush भी आप use कर सकते बट इसको मैं preferably concealer के लिए use करूँगा या फिर जादा sharpness देने के लिए जैसे under the lips around the eyes तो brow के लिए हम light brow color use कर रहे है from shoparel तो यहां arc से एक अच्छा सा strong सा color deposit this way and dapping motion में कभी भी brows के लिए आपना line मत draw कर अगर आप line draw करते वो ज़्यादा fake लगते है तो आपने क्या करना है just dapping motion में ही color को ऐसे add करना है like this और बिल्कुल natural सी यह look देंगे ज्यादा failed brows artificial brows नहीं करेंगे तो यह portion and सामने से हलका सा filling and बाकी की finishing हम कभ करेंगे जब हमारा base हो जाएगा क्योंकि में भी हो सकता भी आपको brows जो हो थोड़े dull लग रहे हो बट यह हो जाएंगे settle and अब इसको मैं spoolie के साथ finish कर दूँगा क्योंकि अगर extra कोई color है brows के अंदर तो वह हमें वहां से remove करना है और brows को बिल्कुल natural look देनी है काजल के लिए मैं यहां पे pick कर रहा हूं green काजल हम apply करेंगे make a forever का कर रहा हूं उपर देखना तो सारी चीज़ें जो है देखो customize आप कर सकते हो sometimes आपके client की requirement भी होती है या फिर demand होती है और कभी कभी होता है कि हम लोग जैसे make up करते मालो आपके client ने कहा कि मुझे थोड़ा सा neutral make up चाहिए तो neutral आप ने कर दिया है बट बाद में अगर उनको लगे कि नहीं थोड़ा सा change कर दो तो कुछ चीज़ें होती है जिसमें हम अलका सा change कर भी सकते हैं ऐसी कोई दिक्कर नहीं है बट हाँ अगर वो सही time पे बोलते हैं तो अभी मैंने क्या कि अभी काजल कर दिया अपलाई तो इसको थोड़ा सा finish करेंगे ब्रेश के साथ ही करेंगे तो यहां पे मैं ब्रेश यूज कर रहा हूं बड़ा ही टाइनी सा ब्रेश है ए 139 इसके साथ मैंने क्या करना है यह जो corners है यहां पे काजल अच्छे से फिल नही मैं अब क्या करूंगा अंडर दा आइस एंड फेस क्लीन करके बाकी का मिक अप हम शुरू करेंगे हम आइस में कर सकते हो भी जैसे मैं बात भी कर रहा था आपने बिल्कुल सही टाइम पे बोला अगर हम कर सकते हैं आपको कहां पे लग रहा है कि कि मैं करना चाहिए तीक है तो देखो मैं आपको प्ता दूं कि हमने यहां पर जैसे शिमर लाइनर भी दे लिटर लाइनर ठीक है बट देखो ऑन डिमांड है डिमांड में कुछ भी चेंज़े सो सकते हैं सम्टाइम लाइट लगता है तो हमें करना क्या है उसके लिए मुझे चाहिए कि कोई ऐसा ब् मैं यहां पर मैं यूज कर रहा हूं प्रॉश प्यूटी की आई शॉर स्टोपर पैलेट है तो इसमें मैं यह वाला पिग्मेंट उठाऊंगा बिल्कुल मिनिमल सा तो जैसे की देखो डिमांड आई है तो हलका सा चेंज दो हमें करना भी पड़ेगा और बताना भी पड़ करूंगा मैंने क्या किया सिरफ इस क्रीज को डिफाइन कर दिया क्योंकि अगर अब मैं पूरे आई बॉल के उपर प्रड़क्ट अप्लाइ करूंगा तो क्या होगा अलरी शिमर लाइनर है एंद पूरी आई बॉल का शिमर में चिकनवर्ट हो जागी तो वहां पर मैस हो ज क्योंकि शिमर अगर कर रहे हो तो यहां पर कलर को हल का सा डाक कर दो तो देट पूर डिफाइन अच्छे सी हो जाए तो यह वाले जो चेंजेस हैं यह मुस्सली होते रहते हैं तो आपको इन चेंजेस के लिए भी प्रपेर रहना होता है सम्टाइम्स मैं खुद चेंज कर देता हैं मुझे खुद को भी अच्छा नहीं लगता कि मेकप में कोई चीज है वेरियेशन करनी चाहिए यह लाइट लग रहा है तो उसमें आपको चेंज करना चाहिए सिरफ यह कभी नहीं सोचना चाहिए आपने जो कर दिया वह हमेशा परफेक्ट होगा एक बार ही मैं हमेशा यह चीज बोलता हूं कि सामने से एक लोग लो क्लाइन को देखो कि वह ठीक लग रहा है या नहीं लग रहा है अभी हमारा क्या है मेकप को क्लीन करने का पार्ट है तो मैं यहां पर मॉस्टराइजर अप्लाइज कर रहा हूं अंडर लग गया ना मेरे हाथ के ओपर शिमर था तो इस शिमर को भी हमने ऐसे मॉस्टराइजर अप्लाइज करना है और बाद में हम क्या करेंगे क्लीन कर देंगे इसको लाइक दिस और देखो कितना एजी लिए क्लीन हो गया तो नेक्स्ट पार्ट हमारा क्या है हमने प्राइमर करके फेस बिल्कुल प्रेप किया हुआ है तो अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे तो यहां पे अप्रेप करेंगे क्रेक्शन के लिए मैं शौपैरल का कलर यूज कर रहा हुआ हूँ मीडियूम टैन इस इस दा कलर बिल्कुल मिनिमल सा मैंने कलर लिया अपने हैंड के उपर और यह वाला यह वाला प्रश तो अगेन मैं वही ब्रश यूज कर रहा हुआ है जिसके साथ हमने आई कंसीलर अप्लिकेशन की थी 153 ब्रश है तो इसके साथ क्या करेंगे कंसीलर उपर देखना तो यहां पे हमने आपको इसी टेकनीक बताता हूं कभी भी अगर किसी क्लाइंट के अंडर आइस डाक है आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप वहां पे कौन सा कंसीलर या क्रेक्टर अप्लाई करो तो उसका सबसे इजी फंडा क्या है जिस लेवल के वहां पे डाक सेकल्स है उसी लेवल औ और उसी कलर टोन का आप वहां पे कंसीलर अप्लाई कर दो उपर दिखना तो आपको कंफूजन भी नहीं होई कि और आपके क्लाइंट का मेकप ऑक्सिडाइज भी नहीं हुएगा तो इस तो आपके यह सब को काफी इंफोर्मेटिव लगा जो मैंने भी बताया इजी भी है तो मैंने देखो अच्छे से ब्लेंडिंग करी ब्लेंडिंग के लिए तो काफी मज़ेदार है यह वाले ब्रश्चे सब्सक्राइज देखो पे ग्रीन कलर करेक्टर करने की जरूरत ही नहीं क्योंकि पिंपल का साइज ही बहुत चोटा सा है वहां पे ग्रीन अगर लगाओ होगे भी तो कोई SH output नहीं आएगा हमेशा अपने ग्रीन कलर है और इंज कलर उस एरिया पे लगाना जो एरिया थोड़ा सा वाइड हो मिस वहां पे आप एप्लिकेशन करता हो सोको बट अगर इतने इतने से स्पोर्ट होते हैं जैसे रैट स्पोर्ट बिल्कुल माइनर से स अगर मालूम आपको एक्सांपल देता हैं आपके क्लाइन के फेस पर फेस पर पांच-पांच-पांच-चे-चे पिंपल हैं ठीक है हर जगा के उपर तो अब वहां पे इतने इतना ग्रीन कलर नहीं लगाओगे तो बो तो आटमेटिकली कंसील हो जागा बट हाँ अधर्व अपरेज फांडेशन फ्रॉम फेंटीब्यूटी तो फेंटी ब्यूटी के दो शेड्स मेरे पास हैं एक है तूफिफिटी एंड वन इस एंड सेकिंड वान इस वन ट्वेंटी तो दोनों शेड्स को मिक्स करके हम इनका जो स्किन का कलर है वह इसमें से लिक याएंगे तो मैं क्या करूंगा यहां पे जो फेर फाउंडेशन है क्योंकि मेरे क्लाइंट की जो स्किन फेर साइड है तो मैं क्या करूंगा पहले फेर फाउंडेशन का स्वाच लोंगा इनके नेक के ऊपर तो देखेंगे कि फेर इनके स्किन से काफी फेर है तो इसको पहले ब्लेंड करे तो आप देखने हैं अगर आपके पास बड़ा ब्रश है तो उसके साथ एप्लिकेशन कितनी इजी हो जाती है तो मैं यहां पर फिर से ब्रश कर रहा है और आप देखो वन गो में कितना एरिया कवर हो रहा है तो यह मेकब फटा फट कर देंगे ब्रश आपका और साथ के साथ आप देखो ब्लेंडिंग भी अच्छे से हो रही है को ब्रश के ब्रिसल के उसमें निशान भी नहीं हा रहे है been about is fine अपर करें इस ब्रॉप अरिया कवर कर रहे एंडर फोर हैड तो मैंने जो इनके लिए भी फांड़ेशन यूज किया है इनके प्रेह फेस के लिए मैंने हाफ फेस के लिए सऔरी फालव फॉर फांप्स लिया है फाउंडेशन के तो टोटल एट पंप क्योंकि कुछ लोग क्यालकुलेशन करते हैं पंप वाइस मैंने यह फर्स टाइम बोला है ऐसे सो यहां पर हमने क्या कि हाफ़ेस अच्छे से कवर कर दिया एंड दा नेक पार्ट डब डब करके एजीली तो लुक कितना अच्छा एफेक्ट मिला मुझे और यह जो फाउंडेशन है इस फुल कवरेज फाउंडेशन फोर नॉमल स्किन अगर किसी की स्किन जैसे इनकी स्किन ड्राई है तो मैंने क्यों यूज किया क्योंकि इनकी स्किन फ्लॉलेस है अगर आपके पास वेरियेशन होने चाहिए बट आपको कोई भी फाउंडेशन जो है वो हर स्किन केप पर यूज करना भी आना चाहिए मालो अगर आपके पास ऑईली स्किन आई है और आपके पास फांडेशन हुड़ा ब्यूटी है तो आप उसको कैसे यूज करोगे क्योंकि मुझे आप कोई भी फाउंडेशन देदो कोई भी स्किन टाइप देदो सब के उपर अच्छे से फ्लॉलेस लूप मिलेगी क्योंकि देखो आप यह थोड़ी नहीं कि अगर आपके पास 15 तरह की स्किन टोन्स आ रहे हैं स्किन स्किन टाइपस आ रहे हैं आप 15 टाइपस के फांडेशन रखोगे आपको सिरफ बैलन्स करना ना चाहिए कि वहां पे अमाउंट कितनी यूज करनी है इसकिन को प्रेप कैसे करना है तो से यह सारे पैरामीटर सो एयर के उपर भी हलका सा करेंगे एंड यह ब्रेश जो मैं यूज कर हूँ ढबल वन फाइव अभी इनर कॉर्णर के लिए मैं ब्रेश यूज कर रहा हूँ जैसे क्लोस टू दा आइज हमें डैपिंग करनी है तो यह राउंड ब्रेश है बट हलका सा टेपड है तो यह है 370 इसके साथ हम क्या करेंगे जस्ट डैपिंग मोशन में इस एरिया के ऊपर अप्लिकेशन एंड अन्डर आइज और इनको अब हम लगाने वाले हैं लिक्विड ब्लशर जिसके साथ इनकी चीक्स अच्छे से पॉप अप होएंगी बट ज्यादा नहीं करेंगे तो एक बारी मैं पहले सेट कर रहूं तो आपको मैं आज जो ब्लशर है वो भी बताऊंगा कि मैं कौन से यूज करें बड़े अच्छे ब्लशर हैं वो भी डब डब करके ठीक है तो अभी एक बारी हमारा बेस हो गया सेट तो यहां पर जो मैं आज आपको ब्लशर दिखा रहा हूं लिक्विट ब्लशर था and the blushers are from forever 52, forever 52 के liquid blushers है and आप देखो packaging भी काफी अच्छी and colors बहुत अच्छी है आप इसको routine में भी use कर सकते हो with makeup और without makeup भी आप इनको use कर सकते हो without makeup just blushes ही cheek चाहते हो तो आप उसके लिए color use कर सकते हो color daily routine के लिए अच्छी है तो मैं इसमें से जो color use करने वाला हूँ that is JCB005 color हम use करेंगे this color तो इसको use कैसे करना देखे तो यह tube है और साथ के साथ इसके उपर pump है तो मैंने यहां पे हलका सा blusher लिया तो पहले इसके intensity चेक करने कि कितना intense है and then फिर हम देखेंगे कि इसका output and color shade कैसा है तो मैंने यहां पे जो brush लिया है that is from chaparral 247 और इसके साथ हमने dapping motion में apply करना है blusher को blusher का color बहुत सुंदर है बड़ा amazing सा color है ना जादा pink है ना जादा peach है ना इस brown है तो यह जो blusher है आप routine में भी use कर सकते हो कभी market जाने के लिए बिना make-up के easily use कर सकते है यहां पे हमने हलका सा shady देना था तो उत्ता इसे दिया but काफी अच्छे से इसका color है इसके intensity काफी अच्छी है pigmented है क्योंकि अगर pigmented नहीं होएगा तो आपका जो blush है वो जादा stay भी नहीं करेगा आपका face जो ब्लैंक लगेगा जल्दी है कितना flawless है लुक अब लॉकिंग पार्ट हमने अब मेकप को क्या करना है लॉक अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप क्या है मेरे क्लाइन के skin अगें dry है तो dry skin के ऊपर हम क्या करेंगे loose powder लगाएंगे mostly सब की यही चीज होती है कि skin पहले से dry है यह उपर से loose powder लगा दोगे तो dry हो जाएगी बट एक चीज आपको बता दूं कि loose powder के बिना translucent powder के बिना आपके क्लाइन का make-up है वो stay नहीं करेगा तो हमें lock करना ही पड़ेगा make-up को अगर skin dry है या oily है तो भी आप उपर दिखने परी तो यहां पर मैं यूज करूंगा मुझे देना है मैं यहां पर यूज कर रहा हूँ K-Beauty का loose powder K-Beauty का loose powder यूज कर रहा है and the shade is vanilla तो इसको मैंने उपर दिखने आपके उपर लिया and then dapping motion में close to the eyes apply कर दिया like this और उसके बार फिर फाल में full face करेंगे आपाइस close करना forehead चोटा साय है तो मैंने उसके उपर pizza puff के साथ ही कर दिया and then now the brush part तो brush के साथ करेंगे तो powder के लिए जो मैं brush यूज कर रहा हूँ that is यह वाला brush यूज कर रहा हूँ powder के लिए यूज कर रहा हूँ आप इसली मतलब brush काफी अच्छ है and hair है मतलब इसका जो ब्रेसल्स है hair है number is 201 है and आप देखो कि किते अच्छे से face को फटा फट से इसने cover कर लिया और हमारा makeup इजी भी होगा जल्दी जल्दी एगर छोटा brush यूज करोगे अब्वेसी बात है उसमें time जादा लगेगा उपर दीखने and the जो ब्रेसल्स है वो hair है तो उसके साथ के application smooth भी काफी हो जाती है client को भी नहीं लगता कि उनके face के उपर आप बार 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 कुछ मतलब पिंच कर रहे हैं otherwise तो कुछ brushes ऐसे होते हैं वह तो ऐसा लगता है कि भी skin बार आजाए so वैसा हमारे पास यहां पर कोई feel नहीं है and now the kajal part एक बरी मैं कर लूँ meanwhile mascara करेंगे and then lashes kajal मुझे हलका सा फिर से intense करना है and the kajal is done मुझे under eye kajal के लिए एक brush चाहिए ठीक है यह वाला brush यूज करूँगा round brush है two, four, three इसके साथ मैंने क्या कैसे kajal pick किया and then finishing के लिए क्योंकि यह application के लिए मैंने brush मुझे चाहिए था थोड़ा सा round चाहिए so that मैं अच्छे से वहां बे finishing दे सकूँ see the mascara part mascara के लिए हम shoparel का mascara यूज कर रहे है shoparel का waterproof mascara है so इसके साथ उपर दिखना रुका उपर उपर yes यह mascara काफी अच्छा है इवन waterproof है stay करता है और bleed भी नहीं करता है अच्छे से अच्छे से मस्कारा करने के बाद हम क्या करेंगे अंडर आई एक बारी फिर से clean कर देंगे जो वही brush यूज कर रहे हैं जिसके साथ पहले हमने किया था and done so अब मैं क्या करूंगा अंडर आई final हो गया हमारा make-up मैंने यहां पर loose powder काफी कम लगा क्योंकि जब आप पेजा पफ के साथ या किसी भी पफ के साथ powder apply करते हो तो automatically वह कम आता तो आपको बाद में उसको dust off करने की जरूरत ही नहीं बढ़ती so एक बारी मैंने वहां पर finishing दे दी and अब हम क्या करेंगे अब हम करेंगे एक बारी powder blusher क्योंकि blush को enhance और दुबारा rich करने के लिए powder blush use करेंगे so इसके लिए मैं उसी का same shade use कर रहा हूं जो पहले हमने liquid में shade use किया था तो वह similar shade powder में भी आता है so this is a similar shade enhance करने के लिए दुबारा से जो यहां पर मैं brush use कर रहा हूं that is from chapparel 105 smile yes so आज जो हमारे यह bride है इनको हम बड़ी glossy and shiny shiny see look करेंगे and halka सा nose के उपर nose को contour करना is optional क्योंकि अल्रडी जिनका nose पतला है and small है तो उसको contour करना is optional आप avoid भी कर सकते हूं so contour के लिए मैं brush use कर रहा हूं 102 angle brush है and मैंने यहां से product उठाया and under the chin application की मैंने पहले भी वीडियो में बताया कि contour and bronzer में क्या difference होता है तो आप वीडियो देखो आपको इसमें पता चलेगा कि contour and bronzer में difference क्या होता है mostly सब लोग इसी चीज में confused रहता है कि दोनों देखने के लिए तो एक जैसे लगते है application भी एक जैसे होती है but फरक क्या होता है so अब मैं जो use कर रहा हूं that is bronzer अगर जो भी वीडियो देख रहे हैं उनको पता है कि difference क्या होता है contour and bronzer में तो वो मुझे comments में mention करो now the finishing part उससे पहले हम क्या करेंगे हमारी lashes रहेगे आप एक बड़ी lashes glue कर दो lash so अभी मैं highlighter use करने वाला हूं क्योंकि इनकी look में हमें थोड़ा सा glamorous glamorous effect देना है तो highlighter के लिए मैं यहां पर brush use कर रहा हूं यह वाला brush use करूंगा one two five तो इसके साथ मैंने highlighter apply किया smile so इस area से हम highlighter की application करेंगे and chin part और हलका सा dot लगाएंगे nose के उपर आप देखो brush कितना अच्छा है एक तो देखो fan brush है mostly जाता fan brushes बड़े होते हैं उसके साथ ने यहां पर application आई नहीं बाते है intense नहीं हो बाता इसके साथ कितना intense अगर आप forehead पे भी लगा रहे तो इसकी जो shape है इसके साथ आप देखो browse के साथ इस direction में horizontal और वर्टिकलर दोनों direction में brush को use कर सकते हो so dapping motion में and upper the lip भी करी देते हैं so अब हम lash application करेंगे lash application के बाद हमारा रह जाएगा सिरफ lip shade ý करेंगे जाएगा जिविक्सावार रो deleting के ठेखोर स्कित आप इसलैनके कि उपन आप आप क הגपन है आप से ड्रफ law आप एसलैन से तो अभी मैं क्या करूंगा दिखो जब भी आप क्लाइंट को ऐसे लेश लगाते तो कभी कभी उपना ग्लू के कारे महां पर शाइनी सा एफेक्ट आता है तो उस एफेक्ट को खतम करने के लिए मैं यहां पर पैंसिल लोंगा आई पैंसिल बट कलर जो मैं अपलाई करूंग तो अब ब्रेश के साथ मुझे लाइनर ब्रेश यह पड़ा ठीक है मैंने ऐसे यह लाइनर ब्रेश लिया और आई पैंसिल यहां पर जैल लाइनर अवाइड कर सकते क्योंकि जो पैंसिल वो जल्दी ड्राइए होती है और उसका ना प्रेंट भी नहाता कभी-कभी जैल ला लाइन उस लाइन को खतम कर देंगे जो वहां पर शाइनी पाट आ रहे है आप लोगों को एक हैक बताऊंगा जब मैं इनकी दूसरी साइड भी कर लूँगा उसके लिए हैक बताऊंगा वो जो हैक है वो हमारा रील्स में एंड शॉट्स में जाएगा आप वहां पर देख सकते हो कि लिप्स को थोड़ा फ्लम्पी एंड थोड़ा सा बोल्ट दिखाने के लिए आप कि इस टेकनिक के साथ लिप्स जो शेप है वो कर सकते हो है